हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे यूपीएससी की तरफ से जो एनडीए के फॉर्म निकले उन्हें कैसे भरें और उसका नोटिफिकेशन कैसे देखें। तो नोटिफिकेशन देखने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे ही कंटेंट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
चलिए फॉर्म भरते हैं। फॉर्म भरने के लिए आपको गूगल में सर्च करना है यूपीएससी। यूपीएससी सर्च करने के बाद आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट पर आ जाने के बाद सिंपली आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे आप एक नए पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आ जाने के बाद अगर आपका ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है तो आप अपनी ईमेल आईडी और ओटीपी और कैप्चर कोड डालकर लॉगिन कर लेना है। अगर आप न्यू हैं तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। आपको अपना नाम डालना है, आपको अपना जेंडर डालना है, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, आपको अपने फादर का नाम डालना है, आपको अपनी मदर का नाम डालना है, आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है और आपको अपनी टेंथ क्लास का रोल नंबर डालना है और आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन रखना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन रखने के बाद आपको अपना कैप्चर कोड भरना है और सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। सिंपली आप अपनी सारी डिटेल को फिल करते हैं। सिंपली अपने अपनी सारी डिटेल भर लिया, अपना नाम भर लिया, अपना नाम वेरीफाई कर लिया, अपना जेंडर भी वेरीफाई कर लिया, हमने अपनी डेट कैलेंडर से सिलेक्ट कर लिया, अपने पिता का नाम भी भर लिया, अपनी माता का भी नाम भर लिया है। माइनरी स्टेटस में हमने नो लगाया है, अपना मोबाइल नंबर भी भर लिया है, अपनी ईमेल आईडी भर ली है, अपना रोल नंबर भी भर लिया है और हमने अपनी क्वेश्चन भी सिलेक्ट कर लिए हैं। बाई चांस हमारा अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो सब डिटेल भरने के बाद हम फाइनली सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं। तो जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन न्यू रजिस्ट्रेशन का फॉर्म फिलअप हो चुका है। तो आप अपनी सारी डिटेल चेक कर सकते हैं, आपका कोई इसमें गलती तो नहीं है। अगर आपकी कोई गलती है तो आप अपडेट कर सकते हैं, उसके बाद आपको कोई अपडेट नहीं होएगा। तो हमारी कोई गलती नहीं है तो हम I agree पर क्लिक करते हैं। I agree पर क्लिक करने के बाद आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर ओटीपी गए होंगे, तो सिंपली आपको उन ओटीपी को वेरीफाई कर लेना है।
चलिए हम अपने ओटीपी को वेरीफाई करते हैं।
तो अपने हमने अपने मोबाइल नंबर वाला ओटीपी डाल लिया और अपनी ईमेल आईडी वाला ओटीपी डाल लिया। दोनों ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करने के बाद one time registration submit successfully लिखा हुआ आ गया, तो हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया। तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आपको इस वाले पेज पर आ जाना है। इस वाले पेज पर आ जाने के बाद आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है और आपको गेट ओटीपी पर क्लिक कर कर ओटीपी डालना है, फिर कैप्चर कोड फिलअप करके आपको लॉगिन कर लेना है। तो सिंपली हम अपनी सारी डिटेल फिल करके लॉगिन होते हैं। तो हम अपनी ईमेल आईडी से लॉगिन हो गए। ईमेल आईडी से लॉगिन होने के बाद आपको अपना पासवर्ड बनाना है एक। तो हम अपना पासवर्ड बनाते हैं। तो हमने अपना पासवर्ड बना लिया है। पासवर्ड बनाने के बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। आपको इस वाले पेज पर आ जाने के बाद आप, आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। तो आपके सामने दो फॉर्म आएंगे, एक आएगा एनडीए फर्स्ट का, उसके नीचे आएगा सीडीएस फर्स्ट का। तो हम आपको पहले एनडीए फर्स्ट का भरकर दिखाएंगे, सीडीए फर्स्ट का हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, जिसका वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको simply click here for part one पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, आपको ये पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद आपको स्क्रॉल कर कर नीचे आ जाना है। उसके बाद आपको हाँ पर क्लिक कर देना है। हाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज आएगा। ओटीआर से आपकी कुछ डिटेल ले ली जाएंगी। उसके बाद आपको अपनी कुछ डिटेल भरनी होंगी। आपको अपनी कम्युनिटी भरना पड़ेगा, जैसे आप कौन कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल से, ओबीसी से, एससी से, एससी से। तो हम एससी से क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको समुदाय प्रमाण पत्र संख्या देनी होगी। तो हम अपनी सारी डिटेल भरते हैं। अपनी सारी डिटेल भरने के बाद आपको अपने नीचे आ जाना है स्क्रॉल कर कर। यहाँ पर आ रहा है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, शिक्षा योग्यता, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ आर्ट साइड से कराया तो पहले वाले पर क्लिक करना है। अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ कराया तो दूसरे वाले पर। अगर आप टेंथ वो अगर आप ट्वेल्थ में हैं तो तीसरे वाले पर क्लिक करना है। तो मैं दूसरे वाले पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपना एड्रेस डालना है, first line, second line, third line में। तो मैं अपना एड्रेस डालता हूँ। तो आपको अपना एड्रेस डालने के बाद आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको अपना पिन कोड डालना है। पिन कोड डालने के बाद आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, यहाँ पर प्लस इक्यानवे लिखकर। अपना फ़ोन नंबर डालने के बाद आपको कंटिन्यू आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ फ़ोटो आइडेंटिटी पहचान पत्र देना है। मतलब आपके पास क्या है, स्कूल आईडी कार्ड है, आधार कार्ड है, या ड्राइविंग लाइसेंस है, या पैन कार्ड है, या पासपोर्ट या वोटर आईडी कार्ड। तो हम अपना आधार कार्ड देते हैं। आधार कार्ड पर क्लिक करने के बाद आपको आपको यहाँ पर अपनी आधार कार्ड संख्या डालना है दोनों में। आपको अपना आधार नंबर डालने के बाद किसको प्रीफ्रेंस पहले देनी है, मतलब आपके नंबरों के हिसाब से आपको सबसे पहले भर्ती कौन सी लेनी है। तो मैं चलो आपको प्रीफ्रेंस करके दिखाता हूँ। जैसे मुझे सेना चौथे नंबर पर लेनी है, नेवी फर्स्ट नंबर पर लेनी है और ये दूसरे नंबर पर लेनी है नौसेना। तो मैंने ये सब प्रीफ्रेंस बनने के बाद वायुसेना को जैसे मैं जीरो कर देता हूँ, तो मुझे वायुसेना लेनी नहीं है, तो आप किसी भी जो आपको लेनी नहीं है तो वो आप जीरो कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है, क्या आप मिलिट्री स्कूल में पढ़े हुए हैं, पढ़े हुए हैं तो यस करना, नहीं पढ़े हुए हैं तो नो ही रहने देना है। क्या आप मिलिट्री स्कूल के विद्यार्थी हैं तो यस करना, नहीं तो नो रहने देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है, आगे बढ़ो पर। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आ जाने के बाद आपको स्क्रॉल कर नीचे आना है। यहाँ पर आ रहा है अपडेट सुधार, अगर आपकी कोई गलती है तो आप अपडेट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको ये कैप्चर कोड यहाँ पर डालने के बाद I agree पर क्लिक कर देना है। तो सही है, मैं आपको कैप्चर कोड डालकर दिखाता हूँ। कैप्चर कोड डालने के बाद मैं I agree पर क्लिक करता हूँ। I agree पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ओके का बटन आएगा, ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपके फॉर्म मतलब आपका पार्ट वन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद आपका पार्ट वन तो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे पार्ट टू में। तो आपको सिंपल यहाँ पर क्लिक करना है फ़ोटो और सिग्नेचर पर। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएंगे आप। यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है, अपने सिग्नेचर और आपको एक आधार कार्ड की पीडीएफ अपलोड करनी है आइडेंटिटी के तौर पर जो आपने डाला था। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको फ़ोटो के इंस्ट्रक्शन देख लेनी, फ़ोटो कितने के बी का है, कितनी पिक्सल हैं। तो आपको फ़ोटो की, सिग्नेचर की और पीडीएफ की देख लेनी है। और आपको अगर फ़ोटो रिसाइज करना नहीं आता है तो, तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, आपको उस वीडियो पर जाकर फ़ोटो रिसाइज करना सीख जाएंगे। तो, तो चलिए मैं आपको फ़ोटो और सिग्नेचर और पीडीएफ अपलोड कर कर दिखाता हूँ। चूज़ फाइल पर क्लिक करना है। तो हमने अपना फ़ोटो, सिग्नेचर और पीडीएफ चढ़ा लिए। आपको यहाँ पर क्लिक करना है अपलोड इमेज पर। जैसे ही आप अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे तो आपको फ़ोटो, आपका सिग्नेचर और आपकी पीडीएफ यहाँ पर आ जाएगी। तो आपको कंटिन्यू करके आगे बढ़ना है।
जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ रहा है अपडेट फ़ोटो सिग्नेचर, तो यहाँ पर सही का टिक लग गया है। तो आपको सेंटर सिलेक्शन करना है। सेंटर सिलेक्शन करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आ रहा है परीक्षा केंद्र पर क्लिक करेंगे, एग्जामिनेशन सेंटर पर। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपना सेंटर सिलेक्ट कर लेना है। तो हम अपना सेंटर सिलेक्ट करते हैं। अपना सेंटर सिलेक्ट करने के बाद आपको डिक्लेरेशन देख लेना है। उसके बाद आपको I agree पर क्लिक कर देना है। I agree पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ रहा है you have successful submit your application. तो आप, आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। आपको यहाँ पर क्लिक करना है फॉर एप्लीकेशन स्टेटस पर। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ रहा है कंप्लीट। आपका पार्ट वन और पार्ट टू कंप्लीट हो चुका है। आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए क्लिक here पर क्लिक करना है। क्लिक here पर क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। आप, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। तो हमने ये वीडियो एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.